LSRW skills, whether you are in home और कॉलेज और इन एनी ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि आप अपने घर पे हो या फिर आप कहीं कहीं किसी कॉलेज में यूजी या पीजी डिग्री जो है कोर्स कंप्लीट कर रहे हो, या फिर जो है आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में या फिर किसी ऑफिस कंपनी में आप जॉब कर रहे हो, तो आपको चार ऐसे एक्टिविटीज़ होती हैं कम्युनिकेशन की जो कि आपको परफॉर्म करनी ही पड़ती हैं। पहला, you have to listen your parents, अगर आप घर पे हैं, फ्रेंड्स अगर आप घर पे हैं फिर कॉलेज में हैं, फैकल्टीज़ अगर आप कॉलेज में हो और आप जो है क्लास लेक्चर अटेंड कर रहे हो, और बॉस और कॉलीग यानी कि अगर आप ऑर्गेनाइजेशन में जॉब कर रहे हो तो आपको अपने बॉस के थॉट्स और उनके बॉस के इंस्ट्रक्शंस जो है, बॉस के लेक्चर्स जॉब से रिलेटेड जो है आपको सुनने पड़ते हैं। क्लियर। इसी तरीके से दूसरा है you have to speak to communicate with other, यानी कि आज हर जगह, चाहे घर पे हो, चाहे कॉलेज में हो, चाहे आप ऑर्गेनाइजेशन में हो, आपको बोलना भी पड़ेगा, अपनी बात अपनी थॉट्स को वहाँ पे आपको एक्सप्रेस भी करना पड़ेगा। तीसरा, यू हैव टू रीड, आप जो है घर पे बैठे हो तो न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो, बुक्स पढ़ रहे हो, कॉलेज में नोटिस आता है कॉलेज से या फिर कहीं किसी ऑर्गेनाइजेशन में जॉब करे तो वहाँ पे नोटिस आते हैं, रूल्स होते हैं, गाइडलाइंस होते हैं, आपको जो है उनको पढ़ना पड़ता है, पढ़ के समझना होता है। वहीं पे चौथा एक्टिविटी क्या है, यू हैव टू राइट, यानी कि आपको लिखना भी होता है, आप चाहे जहाँ पे भी हो, चाहे वो एप्लीकेशन के फॉर्म में लिख रहे हो, चाहे आप बुक्स लिख रहे हो, चाहे आंसर्स लिख रहे हो, चाहे अपना सीवी टाइप कर रहे हो, या फिर आप रेजिग्नेशन लेटर लिख रहे हो किसी कंपनी को छोड़ के जाने के लिए। तो आपको क्या है, ये चारों एक्टिविटीज़ आप चाहे घर पे हो, चाहे कॉलेज में हो, चाहे ऑर्गेनाइजेशन में हो, यानी कि चाहे पर्सनल हो चाहे प्रोफेशनल हो, ये चारों एक्टिविटीज़ कम्युनिकेशन की आपको परफॉर्म करनी पड़ती हैं। कौन-कौन सी? लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग और राइटिंग। तो यही चार चीज़ें अच्छे से परफॉर्म की जाएं, यानी कि अगर आप जो है सही तरीके से किसी को नहीं सुन रहे होगे ना, तो आप जो है क्या है उसने क्या बोला वो आप समझ ही नहीं पाओगे और फिर जो है आप सही से वो टास्क परफॉर्म नहीं कर पाओगे। तो कम्युनिकेशन की ये जो चार चीज़ें हैं, लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग और राइटिंग, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी टास्क को कंप्लीट करने के लिए। अब सपोज करिए कि स्पीकिंग की बात कर लें, आपको कोई काम किसी से करवाना है, अगर आपने सही तरीके से उस चीज़ को नहीं बोला, सामने वाले से सही तरीके से नहीं बोला, तो वो जो बना बनाया काम होता है ना वो भी बिगड़ जाता है। क्यों? क्योंकि आपकी स्पीच, आपकी जो स्पीकिंग स्किल्स थी वो जो है पुअर थी। आपको कहीं पर सॉफ्टली बोलना है, आप वहाँ पर लाउडली जो है या फिर गलत वर्ड्स का यूज़ करके जो है आप वहाँ पर बोल रहे हो, तो आपका काम क्या होगा, वो खराब हो जाएगा। लिसनिंग स्किल, आपके बॉस ने आपको कोई इंस्ट्रक्शंस दिए, कोई रूल समझाया, कोई गाइडलाइन समझाया, और अगर आपने उसको सही तरीके से नहीं सुना और नहीं समझा तो फिर क्या होगा, वो आप गाइडलाइन रूल फॉलो नहीं करोगे और आगे चल के जो है आपको जो है प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे कि वहीं पे आप तीसरा समझिए, जैसे कि नोटिस आया, अब अगर आपके पास रीडिंग स्किल नहीं है और उसको जो है सही तरीके से इंटरप्रेट नहीं कर पाते हो, आपके पास यूनिवर्सिटी से नोटिस आता है कि पंद्रह जून से छब्बीस जुलाई तक जो है आपके एग्जामिनेशन फॉर्म भरे जाने हैं, ठीक है, और वहाँ पे जो है आप उस चीज़ को नहीं समझ पाते हो या फिर जो है सही तरीके से उसको नहीं पढ़ते हो, तो क्या होगा, दिक्कत आ जाएगी कि आप जो है अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भरना भूल जाओगे या फिर कोई और आके आपको बताता तो फिर आप जो है भर पाओगे। वहीं पे राइटिंग स्किल, राइटिंग स्किल क्या होता है कि हमें आता तो बहुत है, यानी कि हमें बहुत कुछ आता है, सारी बुक्स हमने जो है अच्छे से पढ़ ली हैं, लेकिन जब आंसर लिखना होता है कॉपी में तो हम सही तरीके से लिख नहीं पाते हैं। यानी सबसे पहले हेडिंग में क्या लिखना है, फिर मिड में क्या लिखना है, फिर लास्ट में कैसे कंक्लूड करना है, हमें आता ही नहीं है। जब हमें आएगा ही नहीं तो हम लिख नहीं पाएंगे। बहुत बार आपने देखा होगा, खुद को भी आपने मॉनिटर किया होगा कि कॉलेज में आपको एप्लीकेशन लिखने के लिए डायरेक्टर बोल देता है या फैकल्टीज़ बोल देते हैं कि आप जो एप्लीकेशन लिखिए आपको लीव लेना है। तो बहुत बार होता है कि आप एप्लीकेशन सही तरीके से नहीं लिख पाते हैं। क्यों? क्योंकि आपके अंदर राइटिंग स्किल्स नहीं होती हैं कि किस तरीके से एप्लीकेशन लिखना होता है, कैसे वर्ड्स, कैसे फ्रेज यूज़ करने हैं, क्या जो है सैल्यूटेशन यूज़ करना है। तो ये सारी चीज़ें आपके अंदर हों जिससे कि आप अपने घर पे, कॉलेज में या फिर किसी ऑर्गेनाइजेशन में अच्छे से जो है आप अपना कम्युनिकेशन, जो कम्युनिकेशन है उसको इफेक्टिवली जो है परफॉर्म कर सकें। तो इफेक्टिव कम्युनिकेशन के लिए ये चार स्किल्स जरूरी होते हैं। कौन-कौन से? Listening, speaking, reading and writing skill. तो LSRW skills का मतलब क्या हो गया? लिसनिंग स्किल, एल से, एस से स्पीकिंग स्किल्स, आर से रीडिंग स्किल एंड डब्ल्यू से writing skill. The four basic communication skills and abilities each individual needs for effective communication. यानी कि अगर आपको अपना इफेक्टिव कम्युनिकेशन करना है, सही से अपने थॉट्स को और जो आइडियाज़ हैं उसको शेयर करना है और दूसरे के थॉट्स और आइडियाज़ को समझना है, तो आपके अंदर ये चार स्किल्स होनी चाहिए। और इसी को डेवलप करने के लिए जो ये सॉफ्ट स्किल सब्जेक्ट है ये पढ़ाया जाता है हर जो है कॉलेज में या फिर कहीं कहीं पे इसको आप बिजनेस कम्युनिकेशन के नाम से पढ़ते हैं, यहाँ पे आप soft skills के नाम से पढ़ रहे हैं। क्लियर? तो यहाँ पे क्या हो गया, लिसनिंग का मतलब listening is the ability to understand और decoding the meaning of audio और वर्बल स्पीच। यानी कि आपके पेरेंट्स आपसे कुछ बोल रहे हैं, कॉलेज में फैकल्टीज आपको कुछ पढ़ा रही है, ऑर्गेनाइजेशन में जो बॉस होता है वो आपको कुछ समझा रहा है, तो आप क्या उस चीज़ को समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? तो that is called listening. यानी कि आप ध्यान से सुन के समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो। देखिए लिसनिंग में हियरिंग होता है, हियरिंग क्या होता है? खाली सुनना, तो सुन रहा हूँ समझ नहीं रहा हूँ या फिर उसको मैं स्टोर नहीं कर रहा हूँ। लेकिन लिसनिंग में क्या हो गया कि आप सुन के उसको समझ भी रहे हो। क्लियर? ये नहीं कुछ आपने देखा होगा ना कि सुन के निकाल देते हैं, नहीं, वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। लिसनिंग आप सुन के उसको समझ रहे हो कि क्या चीज़ें बोली जा रही हैं। दूसरा है speaking. Speaking means ability to encode thoughts and concepts into oral form. यहाँ पे क्या हो गया, इनकोड मतलब कि कन्वर्ट करना। आपके दिमाग में बहुत कुछ चलता है, आप बोलते होंगे कि अब आ तो रहा है लेकिन मैं बोल नहीं पा रहा हूँ। क्यों नहीं बोल पा रहे हैं? क्योंकि आपके अंदर स्पीकिंग स्किल्स नहीं है। कैसे वर्ड्स को फ्रेम करना है, किस तरीके से वर्ड्स का यूज़ करके आपको बोलना है, कहाँ पे कब कैसे क्या बोलना है, ये चीज़ें आपको नहीं पता होती, तो स्पीकिंग स्किल नहीं होती तो वो काम बिगड़ जाता है। तो एबिलिटी, स्पीकिंग स्किल का मतलब क्या हो गया, ability to encode thoughts and concept. यानी कि जो भी कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा, जो भी थॉट्स हमारे अंदर हैं, उसको हम जो है इनकोड कर सकें और ओरली हम जो है बोल सकें किसी से। तीसरा है reading. Reading means ability to decode और understand the meaning of written things. Reading मतलब कि जो लिखा हुआ है उसको पढ़ पाना, पढ़ के समझ जाना, that is called reading skill. और वहीं पे चौथा है राइटिंग स्किल। राइटिंग स्किल यानी कि एबिलिटी टू इनकोड और convert Thought and concept into written form, यानी कि हमने पूरी बुक याद कर ली, पूरा कॉन्सेप्ट हमने समझ लिया, लेकिन जब लिखने की बारी आती है तो हम लिख नहीं पाते हैं, यानी कि राइटिंग स्किल आपकी पुअर है, तो उसको इंप्रूव करने की जरूरत पड़ती है। तो writing means ability to encode और कन्वर्ट थॉट एंड कॉन्सेप्ट जो भी हमारे पास है इनटू the written form, यानी कि बुक में, डायरी में, आंसर शीट पे आप जो है लिख लें, एप्लीकेशन लिखना हो वो आप सही से लिख लें, तो that is called writing skill. तो LSRW way of learning skill are regularly gained by listening first followed by speaking, reading and writing. तो यानी कि जब हम LSRW skills को सीखते हैं तो वहाँ पे सबसे पहले हमारा फोकस किस पे होता है? लिसनिंग पे, यानी कि सुनने पे। पहले सुनने पे फोकस करिए, सुन के समझने पे फोकस करिए, उसके बाद फिर बाकी जो स्पीकिंग, रीडिंग और राइटिंग है उस स्किल्स को हम डेवलप करते हैं। तो फॉर बोथ, चाहे वो प्रोफेशनल हो चाहे वो पर्सनल यूज़ हो, दोनों ही के केस में जो है आपको ये चारों skills LSRW skills जो है रिक्वायर्ड होती हैं। Helps to understand situations, people and places, यानी कि अगर आपके पास लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग और राइटिंग स्किल्स है तो आप आसानी से किसी भी सिचुएशंस को, किसी भी पीपल को, किसी भी प्लेस को आसानी से समझ सकते हैं, इंटरप्रेट कर सकते हैं, और उसके अकॉर्डिंग फिर जो है आप अपना डिसीजन ले सकते हैं कि आपको क्या बोलना है, क्या परफॉर्म करना है, कैसे एक्टिविटीज़ परफॉर्म करनी है। Clear? Whether you are working from home और फ्रॉम ऑफिस, यानी कि आप चाहे घर से काम कर रहे हो ऑफिस में या फिर आप जो है ऑफिस जाके काम कर रहे हो, आपको हर जगह पे क्या करना होता है, कम्युनिकेट करना पड़ता है अपने जूनियर से, अपने पीयर से, अपने सीनियर से। तो उसके लिए आपके पास क्या होना चाहिए, LSRW skills होने चाहिए, listening, speaking, reading and writing skills होने चाहिए। तो होप आपको समझ में आएगा कि LSRW skills क्या है। Wish you all the best, keep watching.